नमस्कार। Jammu Kashmir में किसकी बनेगी सरकार? क्या बीजेपी कोई कमाल दिखा पाएगी? क्या पहली बार कोई गैर मुस्लिम Jammu Kashmir का सीएम बन पाएगा? या फिर सत्ता एक बार फिर अब्दुल्ला परिवार के हाथ आएगी? उस फैसले की घड़ी की गिनती अब सिर्फ चंद घंटों में की जा सकती है, जब 8 अक्टूबर को जनता का फैसला ईवीएम से बाहर आएगा। बहरहाल वोटर्स ने अपना काम कर दिया है। कुल चौसठ प्रतिशत वोटर्स ने मतदान किया है, चौसठ प्रतिशत, जो अब तक का सबसे ज्यादा है। और Jammu Kashmir ने इसी के साथ इतिहास रच दिया है, यानी जनता ने अपना फैसला सुना दिया। अब बस इंतजार ईवीएम के जरिए मतगणना का है। लेकिन इस बीच प्रदेश में अफवाहों का, कयासों का दौर शुरू है। अफवाहों का बाजार गर्म है। हम जानते हैं कि राजनीति में अफवाहों को भी हल्के में नहीं लिया जाता, उसके पीछे कहीं ना कहीं, उस धुएं के पीछे कहीं ना कहीं आग छिपी होती है। लिहाजा Jammu Kashmir में किसका गठबंधन किसके साथ हो सकता है, इसका बाजार गर्म है। लेकिन हम अफवाहों की बात नहीं करेंगे, हम उन चार सिनेरियोज की बात करेंगे जो कि 8 अक्टूबर को फैसला आने के बाद संभावना जिनकी बन सकती है। वो चार सिनेरियो, वो चार स्थिति, वो चार संभावनाएं क्या हो सकती हैं, वो चार संभावित राजनीतिक फॉर्मूले क्या हो सकते हैं, उस पर हम बात करेंगे। उससे पहले मेरा अनुमान, किसको कितनी सीटें मिलेगी, ये कोई मेरा अनुमान जो है वो कोई exit poll नहीं है। ये दरअसल अलग-अलग राजनीतिक, अलग-अलग एक्सपर्ट से बात करने के बाद जो सिनेरियो मुझे लगता है उसके मुताबिक बीजेपी 25 से 30 सीटें पाकर सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उभरती हुई दिखाई दे रही है। ये पहला अनुमान है। नेशनल कॉन्फ्रेंस भी करीब करीब उस, उसी के आसपास रह सकती है। हालांकि लोकसभा चुनाव में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जो प्रदर्शन किया था उससे कहीं नीचे नेशनल कॉन्फ्रेंस इन विधानसभा चुनावों में दिखाई दे रही है और नेशनल कॉन्फ्रेंस 22 से 25 सीट पा सकती है। लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ है कांग्रेस, जो कि उसके साथ गठबंधन में है। कांग्रेस भी 10 से 12 सीटें ला सकती है और दोनों को अगर देखें, जोड़ के देखें तो 35 से 37 सीटें दोनों गठबंधन की आ सकती हैं। इसके अलावा पीडीपी वो 8 से 10 सीटें अधिकतम वो लेकर आ सकती है। साउथ कश्मीर में प्रदर्शन उन्होंने अच्छा किया है, लेकिन पीडीपी की हालत अभी पतली है। इसके बाद एआईपी, अवामी इत्तेहाद पार्टी, इंजीनियर रशीद की पार्टी जो कि बारामूला से सांसद है, अब तक जेल में थे, लेकिन विधानसभा चुनाव से पहले बाहर आए हैं जमानत पर, पांच से छह सीटें वो जीत सकते हैं, ये अनुमान अब तक कहता है। इसके अलावा जेकेपीसी पीपल्स कॉन्फ्रेंस जो कि सज्जाद लोन की पार्टी है वो भी दो सीट जीत सकती है, और बाकी जो पार्टी बचती हैं जिसमें जमात भी है और दूसरी अन्य पार्टियां जो निर्दलीय जीतने की संभावना जिनकी है, करीब करीब दस सीटें वो पा सकती हैं। तो ये अनुमान है, ये अनुमान गलत भी हो सकता है, उसकी पूरी संभावना है, लेकिन इस अनुमान के मुताबिक जो अब तक स्थिति बनती दिखाई दे रही है वो ये है कि बीजेपी सबसे मजबूत, सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उभरेगी और नेशनल कॉन्फ्रेंस उससे नीचे रहेगी। लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास कांग्रेस भी है, लेकिन दोनों मिलकर भी बहुमत से बहुत दूर है, करीब करीब उनको नौ से दस विधायकों की जरूरत पड़ेगी। तो ऐसे में क्या संभावनाएं बनती है? तो जैसे मैंने कहा, जो अनुमान के मुताबिक उसमें जो दो मजबूत पैरेलल पॉसिबिलिटी दिखाई देती है, पॉलिटिकल पॉसिबिलिटी सरकार बनाने की दिखाई देती है, वो है दो जो मैं आपके साथ अभी शेयर करूंगा। पहली क्या है? पहली है कि बीजेपी चूंकि सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उभरेगी तो उन्हें एज है कि जो एलजी है उन्हें सरकार बनाने के लिए वो आमंत्रित करेंगे, और सरकार बनाने की जब उन्हें अगर उन्हें पहले पेश किया जाता है, उन्हें मौका मिलता है, तो निश्चित तौर पर बीजेपी के पास एक मौका है कि किसी तरह वो अन्य पार्टी को मनाए अपने साथ समर्थन जोड़ने के लिए। चूंकि सेंटर में बीजेपी है और सत्ता अभी बीजेपी के हाथ में है, तमाम शक्ति बीजेपी के हाथ में है, और बीजेपी का ऑपरेशन कमल पूरी इंडिया में अलग-अलग राज्यों में सबने देखता देखा ही है। तो ऐसे में संभावना ये बनती है कि बीजेपी अन्य पार्टी को, अन्य पार्टियां यानी जो कश्मीर केंद्रित पार्टी हैं, जो छोटी मोटी दस सीटें जीती हैं या पांच सीटें जीती हैं, उनको कैसे करीब ला सकती है। लेकिन इसमें एक बड़ा खेल ये है कि कश्मीर केंद्रित पार्टियों के लिए इतना आसान नहीं होने वाला, वो एक सुसाइडल एक्ट हो सकता है उस पॉलिटिकल पार्टी के लिए, लिहाजा ये इतना आसान रास्ता भी नहीं होने वाला। इसी के पैरेलल दूसरा सीन चल रहा होगा, वो होगा कि अगर आ, जो मैंने अनुमान बताया उसके मुताबिक पैंतीस से सैंतीस सीटें नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस जीत के लाती हैं तो उन्हें जरूरत होगी दस सीटों की। ऐसे सिनेरियो में स्व जो नेचुरल अलाई है वो जो जैसे पीएचडी बना था, गुपकार वो अलायंस बना था, तो उस तर्ज पर देखें तो पीडीपी बाहर से या मिलकर सरकार बनाने की आ, आ, उनको समर्थन दे सकती है, यानी नेशनल कॉन्फ्रेंस और आईएनसी को बाहर से समर्थन दे सकती है अगर उसे बीजेपी को आउट रखना है सत्ता से। तो ये एक पैरेलल पॉसिबिलिटी हो सकती है, यानी बीजेपी, लेकिन बीजेपी के साथ कौन आएगा, उसको कम से कम नहीं है तो पंद्रह से सत्रह सीटें तब भी चाहिए होंगी सरकार बनाने के लिए, लेकिन वो कौन होगा ये कहना अभी मुश्किल है, इस पर अभी संभावना जताना भी मुश्किल है। आ, दूसरा सिनेरियो जैसे मैंने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस की मजबूत संभावना है, लेकिन उसे भी पीडीपी या अन्य लोगों की जरूरत पड़ेगी, तो यहां पर बड़ी उहापोह की स्थिति है। तो इन दोनों ही स्थिति अगर ये स्थितियां नहीं बनती है तो दो, दो अन्य स्थिति जो बनती है आ, वो है कि पीडीपी अगर समर्थन देने को तैयार नहीं होती है, चाहे ना ही बीजेपी को और ना ही नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के गठबंधन को, तो अगले पांच छह महीने एक पॉलिटिकल ड्रामा बनता रहेगा और उस पॉलिटिकल ड्रामे में हर तरह की पॉलिटिकल पार्टियां भी लोगों के मन को खंगालने की कोशिश करेंगी कि हाँ सरकार किसके साथ बनाए किसके साथ नहीं बने। बड़े उहापोह की स्थिति होगी, लोग भी ऊब जाएंगे, लोग भी चाहेंगे कि सरकार बने तो किसी साथ तो बनाए, हमने तो वोट इसीलिए किया है। तो उस ड्रामा पांच छह महीने चल सकता है और उसके लिए छह महीने में संभावना ये है कि जो तमाम कश्मीर केंद्रित पार्टियां हैं वो मिलकर एक गठबंधन बनाए, बीजेपी वर्सेस ऑल स्थिति हो जाए, और जैसे गुपकार अलायंस जैसे मैंने कहा, और उसमें छह महीने बाद कोई एक गठबंधन की सरकार बने अगर उनको बीजेपी को आउट रखना है। अब इसमें यह भी संभावना है कि बीजेपी अगले छह महीने में मना ले, तो एक छह महीने का ड्रामा चलने की संभावना या सिनेरियो थ्री बनता है। सिनेरियो फोर, अगर इसमें भी मतलब पीडीपी क्यों चाहेगी कि वो अब्दुल्ला परिवार को सत्ता सौंप दे, पीडीपी क्यों चाहेगी, कोई दूसरा पीडी या फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस क्यों चाहेगी कि गठबंधन बनाकर वो इंजीनियर रशीद को या किसी अन्य शख्स को कश्मीर की राजनीति में उनको उतार लाए। तो ऐसी स्थिति में एक जो मजबूत संभावना है वो ये भी है कि अगले छह महीने पॉलिटिकल ड्रामा चलता रहेगा और कोई भी सरकार नहीं बना पाएगा, ना वो बीजेपी के साथ कोई आने को तैयार होगा और ना ही जो तमाम कश्मीर केंद्रित पार्टियां हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, पीडीपी है, एआईपी है और अन्य जो जमात के जो विधायक है वो आपस में मिलकर कोई गठबंधन बना बना पाए। तो ऐसी स्थिति में भी कोई ये हो सकता है कि अगले छह महीने तक राष्ट्रपति शा, शासन लगा रहे और छह महीने बाद जब फिर से संसद में राष्ट्रपति शासन की आ, का अनुमोदन किया जाना होगा तो उसमें तय किया जाए कि क्या आ, इस विधानसभा को भंग कर दिया जाए या उसको जारी रखा जाए, यानी एक अगले छह महीने का मौका और दिया जाए विधायकों को, इस असेंबली को, कि वो फिर से अपनी सरकार बना पाए। ए, किसी कोई सरकार नहीं बना पाती तो ऐसी स्थिति में नियम ये कहते हैं कि राष्ट्रपति शासन रहेगा, असेंबली रहेगी, असेंबली में जो एमएलए चुनकर आए हैं उन्हें तमाम तरह की सुविधाएं मिलेंगी, उन्हें पेंशन मिलेगी, उन्हें तनख्वाह मिलेगी, उन्हें जो भी भत्ते मिलते हैं वो मिलेंगे, उन्हें आवास भी मिलेगा, सब मिलेगा। लेकिन जो गवर्नमेंट चाहिए होती है, जो असेंबली जो फंड दिए जाते हैं, जो उस दूसरे अधिकार एक सरकार बनने के बाद आते हैं, इलेक्टेड गवर्नमेंट बनने का अधिकार होते हैं, यानी उन विधायकों के पास एक लिमिटेड पावर होगी, उनको तमाम सुख सुविधाएं मिलेंगी लेकिन लिमिटेड पावर के साथ।
अगर अगले छह महीने में सरकार बनती है तो ठीक है, अगर केंद्र सरकार ये चाहे, राष्ट्रपति ये चाहे, राष्ट्रपति चाहे कि छह महीने के बाद जब दूसरा अनुमोदन हो राष्ट्रपति शासन के लिए अगले छह महीनों के लिए, तो उसमें भी लगे कि नहीं छह महीने का मौका और दिया जाना चाहिए, अगले चुनाव कराने से बेहतर है कि छह महीने का मौका और दिया जाए, तो फिर से ये मौका दिया जा सकता है। यानी विदाउट गवर्नमेंट भी असेंबली सरवाइव कर सकती है। लेकिन इस बीच में ये भी है कि जो तमाम विधायक है वो चाहेंगे, वो नहीं चाहेंगे कि अगली बार वो फिर से चुनाव लड़े इतने कम टाइम में, छह महीने साल भर में। वो चाहेंगे कि उन्होंने इतना, इतना उन्होंने अपनी जो साधन खर्च किए हैं, अपना पैसा खर्च किया है, वो इसी मौजूदा सेटअप में ही कोई नई सरकार बनाई जाए, तो उसमें भी एक आपसी प्रेशर बन सकता है और कोई ना कोई फॉर्मूला तमाम विधायक अलग अलग पार्टियों को मिलकर निकाल सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में आ, हो संभव है कि छह महीने के बाद भी कोई सरकार बन जाए, लेकिन जैसे मैंने कहा कि ये इतना आसान नहीं दिखाई दे रहा है फिलहाल के लिए। चार सिनेरियो मैंने कहा कि बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उभरेगी, लेकिन वो कोशिश करेगी कि वो उसको कोशिश नहीं, उसको चाहिए होगा कि कोई दूसरी बड़ी पार्टी उसके साथ आए। लेकिन अभी फिलहाल जो कश्मीर केंद्रित पार्टियों में जो करंट जो उनका मन है वो अभी उस तरह से नहीं लगता है कि कोई भी पार्टी बीजेपी के पास आएगी। हालांकि अभी सज्जाद लोन और कई दूसरे ऐसे पॉलिटिशियन हैं जो नेशनल कॉन्फ्रेंस के बारे में कह रहे हैं कि उन्होंने बीजेपी के साथ गठबंधन बनाने की पर्दे के पीछे से कोशिश शुरू कर दी है। लगातार ट्वीट भी हो रहे हैं और ये भी दावा किया जा रहा है कि पहलगाम में कुछ मीटिंग हुई है, दिल्ली में भी कुछ मीटिंग हो रही है, लेकिन जब तक कि आ, फैसला नहीं आता, जनता का फैसला नहीं सुना जाता, ये सब अफवाह ही हैं। आ, इतना जरूर है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस सरकार बनाने के लिए किसी भी हद तक जाएगी, ये अब तक का इतिहास रहा है। और जैसे मैंने कहा कि दो पॉलिटिकल सिनेरियो जो मजबूत सरकार बनते गए हैं, उसमें बीजेपी प्लस समवन और national conference Congress plus PDP, या फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस डंप कर दे और बीजेपी के साथ आ जाए। जो इनस्टेबल सिनेरियो है उसमें अगले छह महीने सब लोग आपस में माथापच्ची करें और छह महीने बाद कश्मीर केंद्रित पार्टियां छह महीने बाद सरकार बनाए कोई गठबंधन बनाकर, या फिर इधर बीजेपी छह महीने बाद सरकार बनाए, या फिर एक जो सबसे चौथा सिनेरियो है कि कोई भी छह महीने के बाद बावजूद भी कोई सरकार बनाने को बना नहीं पाता है तो अगले छह महीने का मौका और मिल सकता है, या फिर छह महीने के बाद एक महीने बाद, दो महीने, तीन महीने बाद, जैसी पॉलिटिकल सिचुएशन बनेगी, जैसे भी लोगों से आवाजें आएंगी तो राष्ट्रपति फैसला ले सकते हैं और इस असेंबली को भंग किया जा सकता है और फिर नए सिरे से फिर से चुनाव होंगे।
हर एक स्थिति में तमाम पॉलिटिकल पार्टियां जिम्मेदार होती और उससे भी बचने के लिए कोई ना कोई सरकार बनाने की कोशिश जरूर की जाएगी। तो ये सिनेरियो है। बहरहाल ये सिर्फ अनुमान पर आधारित है। अभी जनता जो फैसला लिया है, चौसठ प्रतिशत मतदान है, उससे ऐसा लगता है कि बड़ा डिसाइसिव वोट हुआ है। डिसाइसिव का मतलब ये है कि हर एक पार्टी को कहीं ना कोई कोई ना कोई ना कोई मैसेज जरूर जन, जनता की तरफ से मिलने वाला है। वो उसके लिए किसी के लिए भी केक वॉक नहीं होने वाला। बहरहाल अब इंतजार आठ अक्टूबर का करना है, जिस दिन अंतिम फैसला आएगा। उसके बाद जो स्थितियां मैंने बताई वो कितनी सही साबित होती हैं या गलत साबित होती हैं, वो निश्चित तौर पर एक ओपन डिबेट का हिस्सा है। नमस्कार, जय हिंद।